नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और हम बात कर रहे हैं pregnancy के बाद, डिलीवरी के बाद बालों के झड़ने के बारे में, जिसको लेकर मुझे तीन चार मेल आए हुए हैं और उन सभी की यही प्रॉब्लम है कि उनको hairfall बहुत ज़्यादा, एक्सट्रीम hairfall हो रहा है आफ्टर pregnancy, आफ्टर डिलीवरी, और वो बहुत ज़्यादा इसको लेकर स्ट्रेस में हैं। देखिए दोस्तों, pregnancy जो है, आपको मदरहुड जो है वो बहुत अच्छी फीलिंग है जिसको आप स्ट्रेस लेके ख़राब कर रहे हैं, और आपके इस स्ट्रेस का जो असर है वो आपके बेबी पर पड़ेगा, आपके ब्रेस्ट फीडिंग पर पड़ेगा। तो सबसे पहली चीज़ है कि स्ट्रेस मत लीजिए, आपका मदरहुड एंजॉय कीजिए, क्योंकि I am here to help you. सबसे पहले हम देख लेते हैं क्या-क्या इसके कॉजेज़ हैं, क्या-क्या रीजंस हैं। जो आपको प्रॉब्लम फेस हो रही है ये है due to hormonal imbalance. At the time of pregnancy estrogen and progesterone दोनों हार्मोन्स का लेवल बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपके हेयर्स काफ़ी थिक दिखने लगते हैं, आपके नेल्स काफ़ी अच्छे दिखने लगते हैं। दोस्तों, आफ्टर pregnancy क्या होता है, आपकी जो एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल है उसका सिक्रीशन जो है आपकी बॉडी में वो कम हो जाता है, जिसकी वजह से भी आपको hairfall की जो प्रॉब्लम है वो फेस करनी पड़ती है। At the time of pregnancy आपकी हेयर ग्रोथ बढ़ जाती है। एक स्टडी में यह पाया गया है कि 73% hair growth during the pregnancy बढ़ती है। आफ्टर pregnancy एस्ट्रोजन हार्मोन का जो सिक्रेशन है वो कम हो जाता है, जिसकी वजह से आपको hairfall देखने को मिलता है। चलिए देख लेते हैं इसकी remedies क्या हैं, हम कैसे इससे छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहला है आयरन रिच फूड। जी हाँ, आफ्टर डिलीवरी भी आपको आयरन रिच फूड्स आपकी diet में ज़रूर ज़रूर ऐड करने हैं। इसके बाद है विटामिन सी। जी हाँ, विटामिन सी आयरन के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है, इसलिए आपके लिए ज़रूरी है। एंड विटामिन ई, क्योंकि ये एंटीऑक्सीडेंट रिच होता है और आपके बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके बाद है कैल्शियम रिच फूड। दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें, पनीर, मखाने, दही, मक्खन, ये सब कुछ आपको आपकी diet में ऐड करना है, क्योंकि ये आपको देता है स्ट्रॉन्गर बोन और देता है स्ट्रॉन्गर, थिकर और हेल्दियर आपके हेयर्स। इसके बाद zinc, definitely zinc rich foods आपको ज़रूरी हैं ताकि ये आपको इम्यूनिटी अच्छी दे सकें। आप ब्रेस्ट फीडिंग करा रही होंगी तो आपके बेबी के लिए भी बहुत अच्छे हैं। और जिंक आपके बालों में शाइन देता है, जो आपके बालों से शाइन जा रही है वो जिंक की कमी की वजह से भी हो सकती है। तो जिंक रिच फूड्स आपको खाने हैं। जितनी भी तरह के बीजें हैं, नट्स हैं, सीड्स हैं, इन सब में जिंक भरपूर मात्रा में मिलता है। थिंग्स टू अवॉइड, जी हाँ, अब ये देख लेते हैं आपको क्या-क्या नहीं करना है, क्या-क्या सावधानियाँ रखनी है। पहला है स्टॉप यूजिंग हेयर ड्रायर, क्योंकि हीट आपके हेयर्स को डैमेज करेगी और hairfall को इंक्रीज़ करेगी। आपको स्ट्रेस नहीं लेना है क्योंकि ये नॉर्मल चीज़ है। जब आपका हार्मोनल बैलेंस सही होगा ये hairfall अपने आप कम होने लगेगा। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, जैसे ही आपका हार्मोनल इम्बैलेंस ठीक होगा hairfall अपने आप कम होने लगेगा। ये नेचुरल है, ये सबके साथ होता है। स्ट्रेस मत लीजिए, आपकी लाइफ और पेरेंटिंग लाइफ दोनों एंजॉय कीजिए। अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इस चैनल को like, subscribe and most importantly इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। अपना ध्यान रखिएगा। Take care everyone, bye bye.